नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो मैं आप लोगों के साथ देखने वाला हूं और जिस वीडियो पर मैं रिएक्शन देने जा रहा हूं वो वीडियो बड़ा ही जबरदस्त है। इससे आपको भारत की ताकत का, भारत के डेवलपमेंट का एहसास होगा। ये वीडियो है रियल एंटरटेनमेंट टीवी का और इसका टाइटल है can Pakistan grow like India, Pakistani public reaction on India. क्या पाकिस्तान जो है वो भारत की तरह ग्रो कर सकता है? मुझे लगता है ये सवाल तो बड़ा ही बेमानी सा है, क्योंकि इस वक्त जो पोजीशन है उसमें कंपैरिजन तो मुश्किल है, लेकिन हालांकि मुझे लगता है कि पाकिस्तान की तरफ से बड़े रोचक जवाब आने वाले हैं। चलिए देखते हैं भाई।
बायोलॉजी का स्टूडेंट हूँ, फोर्थ सेमेस्टर का।
Fourth semester B B S criminology. मैं जिस टॉपिक वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो ये है कि मैं पाकिस्तान के अवाम से पूछ रहा हूँ कि इंडिया और पाकिस्तान की अगर कंपैरिजन किया जाए ग्रोथ के हवाले से, आपको लगता है कौन आगे है, पाकिस्तान या इंडिया, कौन ज़्यादा ग्रो कर चुका है?
मेरे ख्याल में जो इंडिया ज़्यादा ग्रो कर चुका है पाकिस्तान की निस्बत।
ठीक है, आप पाकिस्तान के यूथ हैं, आप मैं भी यूथ हूँ, आप भी यूथ हैं, अब हमने पाकिस्तान को भी तो आगे लेकर जाना है, तो क्या वजह समझते हैं कैसे हम ग्रो कर सकते हैं?
सर देखें, हमारा सबसे पहले जो है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बहुत ज़रूरी है इस कंट्री के लिए। जब तक सियासी तौर पर इस्तेहकाम नहीं आएगा तब तक ना तो आपकी मईशत ऊपर जाएगी और ना ही जो है आपका कंट्री जो है ग्रोथ कर सकती है।
ठीक है, अथेंटिक बात की है इन्होंने। आप कुछ कहना चाहेंगे इस हवाले से?
सर सबसे पहले तो ये जो है ना, ये पॉलिटिकल इशू ये सॉल्व करने चाहिए। देखिए अब अगर एक पार्टी हुकूमत में आती है तो दूसरी अपोजिशन जो है वो फौरी तौर वो धरने, लेकिन वो जो है ना पहिया जाम कर देते हैं मुल्क का, वो कुछ भी सही तरीके से चलने नहीं देते। लेकिन जब फिर उनकी हुकूमत आती है तो वो पहले ऐसा करने
वाली पार्टी ऐसे, मतलब दोनों पार्टीज एक दूसरे से सीखती नहीं है कि यार कल को फिर हमने ही हुकूमत में आना है, अभी या हम सब्र कर लें फिर हमारी दफ़ा भी कोई डिस्टर्बेंस नहीं क्रिएट करेगा। अथेंटिक बात की है। मुझे ये बताएं इंडिया कैसे ग्रो कर गया? हमारे साथ ही वो भी, उन्होंने भी तरक्की कर, 1947 में वो भी बने, हम भी बने, तो वो कैसे ग्रो कर गया? आपने अगर बोला वो ग्रो कर गया, क्या वजह?
सोहेब भाई, मैं आपको करेक्ट करना चाहूँगा, 1947 में हम बने नहीं थे, हम ऑलरेडी मौजूद थे, बना पाकिस्तान था। मैं अपने कई वीडियोस में ये बात कह चुका हूँ, लेकिन अब पता नहीं शायद कोई प्रेशर होगा या जो भी है व्हाटएवर, लेकिन अगर लॉजिकल आप सोचेंगे तो आप ये बताइए कि उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले तो इंडिया था, लेकिन पाकिस्तान नाम का कोई देश नहीं था। तो इसलिए ये कहना कि हम दोनों एक साथ आज़ाद हुए या हम दोनों एक साथ बने, ये गलत है, ये लॉजिकली गलत है।
क्या क्या
सर वहाँ पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है। वहाँ पे देखें मोदी था, लास्ट टेन्योर भी उसने किया, नेक्स्ट टेन्योर भी उसने किया और आगे भी शायद वही करे, क्योंकि वहाँ पे ओपोजिशन या इस्टेब्लिशमेंट आप कहते हैं वो इतना तंग नहीं करते। यहाँ पे जो है वो इस चीज़ को बहुत ज़्यादा किया जाता है इंगेज, क्योंकि जो वज़ीर आज़म है उसको काम करने नहीं दिया जाता खुला तौर पर, उसको समझ ले कठपुतली टाइप यहाँ पे इससे हिसाब होता है।
ठीक है, इधर पाकिस्तान की बात ठीक है, अच्छी बात कर रहे हैं।
जी।
मुझे ये बताएं लास्ट में कि हमें उनसे सीखने की ज़रूरत है या नहीं? मतलब अगर वो ग्रो कर रहे हैं तो हमें उनसे सीखने की ज़रूरत है या नहीं?
सर नहीं सीख सकते, आप कैसे सीखेंगे?
नहीं, ज़रूरत है या
तो उनके साथ ट्रेड बंद है, आप उसके साथ आपका कोई रिलेशन ही अच्छा नहीं है, तो आप कैसे उनसे सीख सकते हैं?
आप मेरी बात को अंडरस्टैंड आप
आ, हम उनसे बिल्कुल, हमें उनसे सीखना चाहिए। देखिए मतलब बहुत सारी ऐसी कंपनियाँ हैं जो इधर अपनी फैक्ट्रीज़ वगैरह नहीं लगा रही, लेकिन उधर लगा रही हैं। वो इसलिए लगा रही हैं
उधर तरले कर रही हैं। उधर मैं आपको बताऊं, एलन मस्क जो कि एक बहुत बड़ा दुनिया का अमीर तरीन शख्स में से उनका शुमार है और टेस्ला उनकी कार है, मतलब उनका एक नाम है, वो उधर रिक्वेस्ट कर रहा है कि हमें जो उनसे आप यहाँ पे बिज़नेस करने दो।
हाँ जी।
चाइना उन्हें रिक्वेस्ट कर रहा है और हम चाइना को रिक्वेस्ट करते हैं कि आप यहाँ पर आके बिज़नेस करें। फ़र्क तो बहुत है।
जी बिल्कुल, वो इसलिए ही है क्योंकि इधर एक हुकूमत के अ, दौर में अगर वो कोई बंदा इधर आके इन्वेस्टमेंट करता है, उसके बाद जब वो हुकूमत चेंज होती है तो वो जो नई हुकूमत आती है वो पिछले सारे काम बंद कर देती है, जिसकी वजह से उनकी सारी इन्वेस्टमेंट ज़ाया हो जाती है।
उन्हें डिस्टर्बेंस क्रिएट डिस्टर्बेंस ज़ाया हो जाती है और फिर कोई भी नहीं चाहेगा, ज़ाहिर बात है, कोई मुल्क नहीं चाहेगा, कोई बिजनेसमैन नहीं चाहेगा, कोई कंट्री नहीं चाहेगा कि वो ऐसे कंट्री में आके इन्वेस्ट करें जहाँ पर उन्हें अपनी श्योरिटी ना हो अपनी इन्वेस्टमेंट की, अपने
इस तरह के मुल्क में
सर और यंग यंग जनरेशन के लिए इनको कुछ करना चाहिए।
बिजनेस।
जैसे हम इधर हैं, जो फीसेस हैं वो कम से कम से कम फ़ीस रखनी चाहिए। अब ये गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, यहाँ पे एक सेमेस्टर की फ़ीस फिफ्टी थाउजेंड सिक्सटी थाउजेंड है। ये प्राइवेट से कुछ कम तो इतना तो यूसीपी भी ले रही है, यूसीपी scholarship आपको दे रही है।
थोड़ा सा इसे मजाक वाले नोट में लेके जाते हैं तो मेरे भाई थोड़ा सा पढ़ना था, मेरिट पे आते तो यहाँ पे scholarship उल्टा दिया भी जा रहा है। मैं खुद scholarship पे पढ़ चुका हूँ। खैर आपने एजुकेशन सिस्टम की बात की है, अच्छी बात है।
लेकिन अ, वो ठीक है आप scholarship पे पढ़ें, लेकिन कहीं एवरेज स्टूडेंट भी होते हैं, लेकिन सबके लिए होना चाहिए।
हाँ बिल्कुल होना चाहिए
देखें ना, अब ये अगर टैक्स कलेक्ट कर रहे हैं तो इसके बाद ये तो नहीं वो टैक्स कलेक्ट करके वो उसकी करप्शन की जाए, लेकिन वो उसे अपने बैंकों में अपने अकाउंट्स में लेके जाया जाए, अवाम पे लगाना चाहिए।
जो अवाम का पैसा वो अवाम पे अवाम पे लगाना चाहिए। ये भी एक बहुत बड़ी रीज़न है जिसकी वजह
अभी जो है बलोचिस्तान डूब रहा है आपका आपका जो है वो सैलाब हर जगह सिंध में सैलाब आया हुआ है, लेकिन आप जो जो हैं वो आपस में सियासतदान अपनी सियासत बचाने के लिए लगे हुए हैं, ये मुल्क का कोई ख्याल नहीं कर रहे।
मुल्क का ख्याल नहीं कर रहा।
अब
मुझे लास्ट में ये बता दें, काफ़ी आपका टाइम लिया, आपकी कोई क्लास वगैरह भी शायद होगी, ये बता दें कि आप यूथ हैं, स्टूडेंट भी हैं, आप भी स्टूडेंट हैं, मैं भी स्टूडेंट हूँ, यूथ हूँ, हमने पाकिस्तान को आगे लेके जाना है इंशाअल्लाह, हमने पाकिस्तान को बेहतर बनाना है। कोई एक चीज़, बस एक चीज़ बता दें यार ये पाकिस्तान में हो तो इंशाअल्लाह निज़ाम बेहतर हो जाएगा, या ये चीज़ पाकिस्तान में ख़त्म हो जाए तो निज़ाम बेहतर हो जाएगा।
सर हमें जो अपनी यूथ है ना उसको ज़्यादा से ज़्यादा बिज़नेस की साइड पे लेके जाना चाहिए, क्योंकि हमारे यहाँ से जो भी जो भी निकले, चाहे बीएस करके निकले या एमफिल करके निकले, उसके ज़हन में ये है कि उसने गवर्नमेंट जॉब करनी है। जब तक ये उसके ज़हन से नहीं निकलेगा ना तब तक हमारा मुल्क
या गवर्नमेंट जॉब करनी है, या कोई इंजीनियर है वो ये कहता है पाकिस्तान में स्कोप नहीं है, बाहर
स्कोप नहीं है, मैं बाहर चला जाऊँगा। बिज़नेस की तरफ इनको लेके आए, बिज़नेस जितना ग्रो करेगा पाकिस्तान उतना ग्रो करेगा।
पाकिस्तान। अच्छी बात है। आप एक लाइन में मुझे बस बताना है कि यार ये चीज़ ख़त्म हो जाए पाकिस्तान से या फिर ये चीज़ आ जाए पाकिस्तान में तो फिर पाकिस्तान ग्रो करेगा
सबसे पहले इधर से ये जो करप्शन है इसका ख़ात्मा किया जाए और जो लोग इधर से दूसरे मुल्कों में जाके इन्वेस्ट करते हैं अपने पैसे, वो इस मुल्क में ही अपने पैसे इन्वेस्ट की जाए, उन्हें श्योरिटी दी जाए कि उनकी रकम बिल्कुल सेफ़ है और उन्हें profit मिलेगा इसके ऊपर।
और गवर्नमेंट कोई भी आए उनका बिजनेस सेव रहेगा।
और जो हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। इधर अब आप देख लें कि मतलब जो है ना मुल्क सारा डूब रहा है और असम्बलियों में मसला पड़ा हुआ है उम्मे हरीम केस का। वो अब कोई आईडी है, वो क्या कोई मत, मतलब कि कोई मसला है वो डिस्कस करने वाला।
ऐसे ही है, ये चीज़ से भी मैं एग्री करता हूँ, काफ़ी ज़्यादा इनका टाइम लिया, इस चीज़ से एग्री करता हूँ कि हमारे बलोचिस्तान में जो इस टाइम सूरत हाल है सैलाब की वजह से, अगर पंजाब की बात की जाए कुछ हिस्सों की, इसके अलावा सिंध की बात की जाए, बहुत बुरे हालात हैं। लेकिन हमारे मीडिया में अगर दिखाया जाता है, वो इस टाइम यही दिखाया जा रहा है कि इमरान खान साहब को ये हो गया या नवाज शरीफ आ रहे हैं या नहीं आ रहे, मतलब सियासी एक माहौल बनाया हुआ है। जब तक हम असल इश्यूज़ पर बात नहीं करेंगे, असल मसाइल पर बात नहीं करेंगे, मुझे नहीं लगता कि हम तरक्की की तरफ जाएंगे।
बीच में रोक रहा हूं, असल मसाइल मुझे लग रहा है कि अभी भी पाकिस्तान की जनता या पाकिस्तान के अवाम अभी भी समझ नहीं पाई है। देखिए, सियासतदान किस तरह से आपके दिमाग को पॉल्यूट कर रहे हैं, आपका दिमाग पॉल्यूटेड हो चुका है, प्रदूषण भर चुका है उसमें। अब आपको लग रहा होगा कि मैं ये क्या बात कर रहा हूं, मैं आपको इसका एग्जांपल देता हूं। आपके दिमाग में यह भर दिया गया है कि भारत आपका दुश्मन है, आपके दिमाग में यह भर दिया गया है कि इजराइल यहूदी आपका दुश्मन है, हर तरफ से आपके खिलाफ साजिश कर रहा है। आपके दिमाग में यह भर दिया गया कि फ्रांस भी हमारा दुश्मन है। और ये क्यों हुआ? ये सब मजहब को हथियार बनाकर किया गया, आपके सियासतदानों ने किया। अब इसका उल्टा देखिए, आपके अमेरिकन जो पाकिस्तानी हैं वो इजराइल गए, उन यहूदियों से मिले जिसके खिलाफ आपके दिमाग में जहर भरा गया है। तो भाई क्यों मिले? मेरा सवाल यह है, क्यों मिले? अगर आपको ब्रेन वॉश कर दिया गया है और वही काम वो खुद जाके कर रहे हैं। दूसरी चीज मैं आपको बता रहा हूं, फ्रांस के खिलाफ आप लोग इतना, आप लोगों ने इतना बवाल किया, अपने ही देश का नुकसान किया, तोड़फोड़ की, ये बायकॉट करो, वो करो, ऐसा करो, वैसा करो। इस समय आपके पीएम शहबाज शरीफ फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रों से मिले, मुलाकात की। क्यों मुलाकात की भाई? और मैं सिर्फ शहबाज के, आप, आप कहोगे कि शहबाज गद्दार है और ये है वो है, नहीं, इसके पहले मैं आपको इमरान खान की बातें भी सुनवा देता हूं कि फ्रांस के बारे में, फ्रांस से कारोबार करने के बारे में, फ्रांस से दोस्ती बढ़ाने के बारे में उनके क्या ख्याल थे।
France is a very important country for Pakistan. France is one of the most important countries and a trading partner. So, and because of that, France is extremely important for us. You know, ideally, I would like to um, uh, meet uh, President Macron.
अब आप सोचिए कि जिस फ्रांस के खिलाफ आप लोगों ने इतना बड़ा बवाल किया, अपने ही देश का नुकसान किया, तोड़फोड़ की, सड़कें जाम की, कई दिनों तक बवाल होता रहा, उसी फ्रांस से जाकर शहबाज भी मिले और उसके बारे में इमरान खान के बयान भी मैंने आपको सुनवा दिया। तो अब आप समझिए कि किस तरह आपका ब्रेन वॉश कर दिया गया है, किस तरह मजहब को हथियार बनाकर आपको इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन आपको ये बात समझ में नहीं आ रही है। और रही बात भारत के ग्रो करने की या भारत के इस मुकाम पर पहुंचने की, तो जिस मुकाम पर भारत पहुंचा है ना, वो इतनी बड़ी उपलब्धि है कि शायद हम इंडियंस भी, ज़्यादातर इंडियंस को इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि कितनी बड़ी उपलब्धि है। और इसलिए शायद ही आज की पीढ़ी को पता हो कि ये उपलब्धि यूं ही हासिल नहीं हुई है। सैकड़ों साल तक भारत को लूटा जाता रहा है, उसके बाद भी हम इस मुकाम पर पहुंचे हैं। और एक रिपोर्ट के मुताबिक अंग्रेजों ने अपने शासनकाल के दौरान 45 ट्रिलियन डॉलर से भी ऊपर की संपत्ति जो है वो भारत से लूटी। आप समझिए कितनी बड़ी बात है ये। एक बुक है जिसका नाम है द थेफ्ट ऑफ इंडिया। मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप ये बुक जरूर सुने। KUKUFM पर यह बुक है। इससे आपको पता चलेगा कि जब वास्को डी गामा ने यूरोप से भारत तक के समुद्री रास्ते की खोज की, उसके बाद किस तरह सैकड़ों साल तक इस रास्ते का इस्तेमाल यूरोपियन देशों और कई दूसरी बड़ी ताकतों ने भारत को लूटने के लिए किया। भारत का पैसा, यहाँ का, यहाँ के मसाले, यहाँ का सोना, यहाँ की चांदी, यहाँ के रत्न, सब कुछ ये लूटे गए ब्रिटिश द्वारा, फ्रेंच द्वारा, डच द्वारा, पोर्तुगीज द्वारा, और ये काम सैकड़ों साल तक होता रहा। इस बुक समरी के जरिए आप जान पाएंगे कि अगर उन्होंने भारत को इस कदर ना लूटा होता तो सोचिए आज भारत किस मुकाम पर होता। जो 25 साल बाद हम डेवलप होने की बात कर रहे हैं वो शायद कब के हो चुके होते। और अगर आपको किताबों पर टाइम और पैसा इन्वेस्ट नहीं करना है तो आप भी मेरी तरह KUKUFM पर द थेफ्ट ऑफ इंडिया की बुक समरी सुन सकते हैं। और ऐसे ही दस हजार से ज्यादा ऑडियो शोज आपको KUKUFM पर मिलेंगे, वो भी थ्री नाइनटी नाइन रुपीज में एक साल के लिए। पर मैं पर्सनली चाहता हूं कि आप इस तरह के ऑडियो बुक्स और बुक समरी को जरूर सुनें। और इसके लिए एक स्पेशल ऑफर भी है DD React के दर्शकों के लिए, जो मैं आपको इस वीडियो के आखिर में बताऊंगा। तो चलिए आगे वीडियो देखते हैं।
मैं स्टूडेंट हूँ बीएस।
स्टूडेंट हैं आप भी, सब स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। मैं आज जिस टॉपिक पे वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो टॉपिक ये है कि मुझे ये बताएं, 1947 में इंडिया और पाकिस्तान इकट्ठे ही सफ़र का आगाज़ किया था, अपना ग्रो करना शुरू किया था। आपको लगता है कि आज इंडिया हमारे से ज़्यादा ग्रो कर चुका है?
हाँ जी, इंडिया ज़्यादा ग्रो कर चुका है पाकिस्तान।
क्या रीज़न है उसकी?
इसका रीज़न ये है कि शुरू से ही जो डेमोक्रेसी है उसके अंदर जागीरदाराना निज़ाम आ गया था। जो ट्रू लीडर्स जिन्होंने पाकिस्तान के स्ट्रगल में हिस्सा लिया था, कायदे आज़म और लियाकत अली ख़ान थे, उसके बाद हमारे पास कोई ट्रू लीडर नहीं आया। तो मेरे ख्याल से डेमोक्रेसी के अंदर अगर हमारे पास इस वक्त कोई सच्चा लीडर मौजूद है, जैसे इमरान खान साहब हैं, तो उनको सपोर्ट करके तो
सपोर्ट करनी चाहिए। वो एक अलहदा इशू है कि ठीक है, जब वो आएंगे कुछ करके दिखाएंगे, अच्छी बात है। कोई भी लीडर है वो जो पाकिस्तान के लिए कुछ करेगा वो हमारे लिए ही बेहतरी की बात होगी। लेकिन मैं ये बात कर रहा हूँ, अभी पचहत्तर सालों में हमने क्यों नहीं ग्रो किया और उन्होंने क्यों ग्रो किया, आप ये मुझे बताएं। आखिर क्या वजह, उनके पास ऐसा क्या फार्मूला था कि वो ग्रो कर गए और हमने ग्रो नहीं किया? किसी भी डिपार्टमेंट में देख लें आप, एजुकेशन में देख लें आप, हेल्थ सेक्टर में देख लें, इंफ्रास्ट्रक्चर में देख लें, वो हमारे से आगे, आईटी में देख लें।
हाँ, इस तरह ये मेन मसला यही था कि जो पाकिस्तान के अंदर पहले तो रिसोर्सेज कम दिए गए, पाकिस्तान की डिवीज़न गलत की गई।
ठीक है।
उस
लेकिन आप रिसोर्सेज कम दिए गए जिसकी वजह से हम ग्रो नहीं कर पाए उस तरीके से।
हाँ, एक रीज़न ये भी है क्योंकि
लेकिन आपको करेक्ट कर करता चलूँ कि एटीज़ और सेवेंटीज़ के टाइम में हम इंडिया से ज़्यादा ग्रो कर रहे थे, तो अगर रिसोर्सेज की बात होती, लेट्स सपोज अगर कम दिए गए या ज़्यादा दिए गए, तो फिर तब तो हम ग्रो कर रहे थे, उनसे ज़्यादा ग्रो कर रहे थे।
हाँ, ये फिर हमारा मसला आगे सियासत में आ जाता है कि हमारे पॉलिटिशियंस जो हैं वो ज़्यादातर अपना मुफाद सोचते हैं, फिर वो अवाम का नहीं सोचते। इसमें अवाम को इकट्ठे होकर सोचना चाहिए कि वो सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज़ की के लिए लड़ते रहते हैं, इलेक्शन में उनको वोट देते हैं, लेकिन बाद में वो उनका ख्याल नहीं होते। तो अवाम को खुद मिल के अपने मुल्क के लिए कुछ करना।
अवेयरनेस आनी चाहिए।
हाँ जी।
ठीक है, मुझे लास्ट में सिर्फ ये बता दें, आपको लगता है कि हमें इंडिया से सीखना चाहिए या नहीं सीखना चाहिए?
बिल्कुल इंडिया से सीखना चाहिए। ये जो हमारा अ, हम कहते हैं कि एक कश्मीर का मसला है हमारा और इंडिया के साथ, अपनी जगह है, लेकिन हमें वो तनकीद को इस बारे में नहीं लाना चाहिए।
वो अपनी जगह एक अलहदा वो टेबल,
हमें चाहिए कि हम अपने ऊपर तनकीद को बर्दाश्त करें और उनसे सीखें।
बिल्कुल, क्योंकि जो कौम तनकीद को बर्दाश्त नहीं कर सकती, जब हमारी खामियों को हम खुद ही पर्दा डालेंगे तो फिर हम अपनी खामियों को दुरुस्त नहीं कर पाएंगे। इनकी जो बातें थी मैं उनसे हंड्रेड परसेंट एग्री करता हूँ कि हमें तनकीद बर्दाश्त करने की ज़रूरत है। हम तनकीद का सामना करेंगे, हमारे में गैरत आएगी, गैरत आएगी तो फिर हम कुछ बेहतरी का काम करेंगे। आप कुछ एक दो लाइन आप में से कुछ बोलना चाहेंगे इसी हवाले से कि क्या वजह है? चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया।
कोई बात।
अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम?
वालेकुम सलाम। फैज़ान।
आपका नाम क्या कर?
हरान।
फैज़ान और हैरान भाई हैं,
हरान।
नहीं, दोस्त हैं।
ज़बरदस्त। अच्छा, क्या करते हैं?
हम सोशोलॉजी डिपार्टमेंट में स्टडी करते हैं।
स्टडी करते हैं। मैं जिस टॉपिक पे वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो ये है कि पहले तो मुझे ये बताएं, आपको लगता है कि आप इस चीज़ को मानते हैं कि इंडिया हमारे से ज़्यादा ग्रो कर चुका है?
जी बिल्कुल मानते हैं।
क्या वजह क्या है?
आईटी, उनका बच्चा बच्चा आईटी जानता है, हमारा बच्चा बच्चा आईटी नहीं जानता। वो अपनी स्टडी को प्रैक्टिकली लेके चलते हैं।
ठीक है,
यहाँ पर प्रैक्टिकल कुछ नहीं होता। वहाँ पर बच्चा भी इंग्लिश बोलता है, यहाँ पर आप देख लें एजुकेशन।
आईटी वाली आईटी वाली बात से तो मैं एग्री करता हूँ, डेफिनेटली उनका आईटी सिस्टम बहुत अच्छा है। बाकी इंग्लिश वाली बात है, इंग्लिश बोलना मैं नहीं समझता, वैसे मेरी भी इंग्लिश अच्छी नहीं है, लेकिन मैं नहीं समझता इंग्लिश बोलना कोई स्टैंडर्ड है। मुझे आप बताएं कि हम और इंडिया, पाकिस्तान और इंडिया 1947 में इकट्ठे ही हमने सफ़र का आगाज़ किया, तो आज वो आगे हैं, काफ़ी आगे हैं, हम पीछे हैं, क्या वजह है?
जी बिल्कुल।
इसकी वजह ये है कि हम लोग जो चीज़ें टू द पॉइंट चीज़ें लेके चलते हैं, वो उनको अपनी थिंकिंग से ओवर थिंक करते हैं और बहुत ज़्यादा सोचते हैं। लेकिन हम लोग जैसे कहते हैं लकीर के फ़कीर हैं, हम लोग वो लोग हैं। तो अनफॉर्चुनेटली मुझे ये कहना पड़ रहा है, really to sorry to say, but कहना, लेकिन रियलिटी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे हम आगे नहीं बढ़ सके, तो हमें रियलिटी एक्सेप्ट करनी पड़ेगी।
बिल्कुल, लेकिन रियलिटी है, जब तक हम रियलिटी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। मुझे ये बताएं कि क्या हमें उनसे सीखने की ज़रूरत है या नहीं?
जी बिल्कुल, जो भी जो भी कोई इंसान अच्छा काम कर रहा है तो हमें उसे सीखने की ज़रूरत पड़ी है। वो ख्वाह वो इंडियन है या इंग्लैंडियन है, न्यूजीलैंडियन है, को कोई भी है दुनिया में, चाहे वो आपके नेबर्स में क्यों नहीं रहता, आपको उससे सीखने की ज़रूरत है।
सीखने की ज़रूरत,
तो इंडिया बेशक हमारे साथ उसके ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, रिलेशन अच्छे नहीं हैं, लेकिन हमें उनसे सीखना चाहिए।
सीखना चाहिए। मुझे लास्ट में ये बताएं, आप पाकिस्तान की यूथ हैं, आप भी यूथ हैं, मैं भी यूथ हूँ, स्टूडेंट भी हैं, तो हमने ही पाकिस्तान को आगे लेकर जाना है, तो थोड़ा सा इधर को फेस कर ले, हमने पाकिस्तान को आगे लेकर जाना है, कैसे पाकिस्तान प्रैक्टिकली क्या करने की ज़रूरत है, कौन से ऐसी चीज़ें चेंज करने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान भी ग्रो करे?
फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ना करप्शन पे करना पड़ेगा, करप्शन नहीं करनी पड़ेगी। हम पाकिस्तान को अपना मान के चलें कि ये हमारा अपना मुल्क है।
अभी अपना नहीं मानते।
अभी बाहर बाहर से सब मानते हैं, लेकिन अंदर से आप किसी भी बड़े सीट पे जाके बैठ जाएँ तो वो करप्शन ज़रूर करेगा।
आप देखें कि हर बंदा दूसरा तीसरा बंदा चाहता है कि मैं बस बाहर चला जाऊँ।
हाँ, मैं करप्शन
क्यों?
और वैसे अच्छा
क्या वजूहात है?
आपको कोई
ये देखें, ये आपने जो बात स्टार्ट की है, हर दूसरा तीसरा बंदा कहता है मैं बाहर चला जाऊं, और पाकिस्तान में जो रहता है वो हर दूसरा तीसरा बंदा ये कहता है कि जो भी पाकिस्तान में ख़राब हो रहा है वो बाहर के मुल्कों की वजह से हो रहा है। जाना भी वहाँ जाते हैं और हम इल्ज़ाम भी उन्हें देते हैं।
सोच है ना हमारी सोच ही जब नेगेटिव है तो हम आगे कैसे जा सकते हैं? एक नेगेटिव बंदा कभी भी आगे नहीं जा सकता।
अच्छा मुझे ये बताएं, से थोड़ा सा हट जाएंगे, लेकिन ये बताएं अमेरिका का वीज़ा अगर किसी को मिले कोई उसे रिजेक्ट करेगा पाकिस्तान?
जी जी। जी जी। नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा?
नहीं करेगा। और हर बात जो पाकिस्तान में कुछ भी होता है, हुकूमत जाती है, हुकूमत आती है, महंगाई होती है, जो भी होता है हम कहते हैं अमेरिका ने की।
जी जी।
जाना भी अमेरिका चाहते हैं और महंगाई भी अमेरिका ने की, ये क्या
बिल्कुल ऐसे ही। तो सर हम अंदर से ही नहीं अपने मुल्क के साथ मुखलिस तो हम कैसे फिर अपने मुल्क को आगे लेके चल सकते हैं?
एग्जैक्टली हमें जब तक अपने पाकिस्तान के साथ मुखलिस होना पड़ेगा।
हम अपने मुल्क के साथ ही नहीं मुखलिस। ठीक है हमारा कोई डिपार्टमेंट हमारा कोई कोई इदारा हमारे साथ मुखलिस नहीं है कोई भी।
कैसे सिंसेयर होंगे? अफसोस वाली बात है, लेकिन मुझे ये बताएं अब हमने पाकिस्तान को बढ़ाना है, मैंने आपने, कैसे हम बढ़ाएंगे, कैसे लोगों की सोच को बदल सकते हैं, कैसे अपनी सोच को बदल सकते हैं, कैसे हम प्रैक्टिकली पाकिस्तान को फ़ायदा दे सकते हैं?
सर सबसे पहले ख़ुद को बदलने की ज़रूरत है। जिस दिन हमने ख़ुद को बदला उस दिन हम लोगों को बदल लेंगे। हम ख़ुद को बदलने की ज़रूरत नहीं है हमें ख़ुद को बदलने की ज़रूरत समझते ही नहीं है।
हम लोगों को बहुत ज़्यादा।
जब जबकि हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत ये है कि हम ख़ुद को बदलें। जब हम ख़ुद को पॉजिटिव लेके चलेंगे तो हमें अगला बंदा पॉजिटिव नज़र आएगा।
अगला बंदा पॉजिटिव नज़र आएगा। बहुत अच्छी लगी इनसे इनकी बातें और इनसे बात करके मुझे अच्छा लगा। अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम क्या करती हैं?
वालेकुम सलाम। मेरा नाम लाइबा है। मैं B S sociology semester four की स्टूडेंट हूँ।
आपका नाम?
वनीज़ा।
वनीज़ा। आज जिस टॉपिक पे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो टॉपिक ये है कि सबसे पहले तो मुझे आपने ये बताना है कि आपको लगता है इंडिया हमारे से ज़्यादा ग्रो कर चुका है एजुकेशन में, इकॉनमी में, हेल्थ सेक्टर में, इंफ्रास्ट्रक्चर में, क्या आपकी ओपिनियन है, कर चुका है या नहीं?
आई गेस कर चुका है थोड़ा बहुत, लेकिन काफ़ी हद तक सेम ही है, सेम ही इश्यूज चल रहे हैं सबके।
कर चुका है, ठीक है, ठीक है। आपको क्या लगता है कि ग्रो कर चुका है इंडिया हमारे से ज़्यादा या नहीं?
कुछ चीज़ों में कर चुका है, कुछ में नहीं कर चुका।
अच्छा ठीक है, कुछ चीज़ों में कर चुका है, कुछ में नहीं। जिनमें नहीं किया वो मुझे एक बता देंगे आप।
हमारा एजुकेशन सिस्टम अच्छा है, हमारा हाँ उनसे अच्छा है।
हमारा एजुकेशन सिस्टम अच्छा है, आप ये आपका ख्याल है या फिर ये एक अथेंटिक आपको कहीं से?
ये ऑथेंटिक ख्याल है, हमारा एजुकेशन सिस्टम अच्छा है, उनसे अच्छा है।
नहीं, लेकिन लेकिन उनका एजुकेशन सिस्टम अच्छा है, ये आप जाके नेट से रिसर्च करिएगा। अच्छा चले मैं आपको ये
<laughs> चलिए गलती नहीं है। देखिए मैं जो बात कह रहा था ना कि ब्रेन वॉश्ड पीपल, ये ब्रेन वॉशिंग का नतीजा है। आपके दिमाग में ये बात बिठा दी गई है कि हम बेहतर हैं, हमसे बेहतर और कोई नहीं है, और वही चीज इन मोहतरमा, इन बहन के ज़बान से ये बात निकली है। आप सोचिए, आपको लग, आप बताइए अब कितना इनका मजाक उड़ेगा इस बात को लेकर। ये बातें हम भी देख रहे हैं, हमें भी हंसी आ रही है। इनको शायद अपने ही देश के न्यूज़पेपर्स का नहीं पता जो ये बात छापते हैं कि दुनिया की सबसे खराब स्टडीज जो हैं वो पाकिस्तान की है। दुनिया में सबसे खराब जो एजुकेशन सेक्टर है, वर्स्ट, वो पाकिस्तान का है।
आप बात करें हायर स्टडीज की भी, वहां पर भी पाकिस्तान की हालत बहुत ज्यादा खराब है। सबसे घटिया सिस्टम है, सबसे घटिया पढ़ाई है। और उसके बाद भी अगर ये बात सच्चाई स्वीकार न करें, उसके बाद भी कहें कि हमारा बेहतर है क्योंकि भारत चूंकि दुश्मन है तो हम भारत से अपने आप को कमतर आंक नहीं सकते, तो सच्चाई को नहीं स्वीकारना। खैर कोई बात नहीं, आ, आप सोचते रहिए, आप वहीं पे रहिए और हम कहीं और निकल गए हैं।
बताता हूँ कि आपसे अब ये पूछ रहा हूँ कि पाकिस्तान कैसे ग्रो कर सकता है, आप मुझे इसका आंसर करें।
जब तक हमें अपनी मसले वगैरह पता नहीं लगेंगे तब तक हम अपने उनको रिज़ॉल्व आउट नहीं कर सकते, लेकिन जब हमें पता लग जाएगा कि हमारी क्या प्रॉब्लम्स है तो हम उनको रिज़ॉल्व कर सकते
ये बड़ी गहरी बात की है कि हमें ये तो पता है कि हमने पाकिस्तान को आगे बढ़ाना है, लेकिन हमें ये पता ही नहीं हमारे मसले क्या हैं। हमें आज भी शायद यही लगता है कि शायद गुर्बत हमारा मसला है या फिर इस तरह के मसाइल, जबकि हमारे जो मसाइल हैं वो सबसे मेन मसला जो मेरे नज़दीक है वो अवेयरनेस है। जब अवेयरनेस आएगी तभी हमें पता चलेगा कि हमने कैसे ग्रो करना है। आप लास्ट में बता दें कि हमें इंडिया से कुछ सीखना चाहिए, अगर वो हमारे से आगे है, सीखना चाहिए या नहीं सीखना चाहिए?
कुछ चीज़ों में सीखना चाहिए, कुछ में ज़रूरत नहीं है, हम अच्छे हैं।
ठीक है, आपसे पहले भी पूछा आपने कि एजुकेशन में किस में अच्छे हैं, मुझे बता।
हाँ, उनकी इंडस्ट्री देखी जाए तो वो अच्छी है, जैसा इंडस्ट्री बहुत रोल प्ले करती है ग्रो करने में, उनकी इंडस्ट्री अच्छी इतनी अच्छी है, आईटी सिस्टम भी अच्छा है उनका, हमारा इतना बेहतर नहीं है लेकिन बेहतर हो सकता है।
आईटी बेहतर हो सकता है। ठीक है, इनसे भी मैं एग्री करता हूँ, जिन चीज़ों में सीखने की ज़रूरत है सीखना चाहिए और सीखेंगे तो ही आगे बढ़ेंगे। बहुत शुक्रिया।
हैं। Thank you so much.
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम
लेकिन सोहेब भाई, आपको बताना चाहिए था कि पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम दुनिया में कितना वर्स्ट है, ये बात आपको काउंटर करनी चाहिए थी। आजकल मैं देख रहा हूं कि आप बहुत संभल कर बातें कर रहे हैं, अब उस अग्रेसिवली आप उस तरह से काउंटर नहीं कर रहे हैं। अब पता नहीं इसकी वजह तो आपको पता होगी, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये थोड़ी बहुत आजकल आपके वीडियोस में ये थोड़ा बहुत कम देखने को मिल रहा है कि आप काउंटर आपने करना कम कर दिया है। अब ये तो आप बेहतर बता सकते हैं।
सलाम।
आपका नाम?
गौहर मिराज।
आपका नाम?
मोहम्मद अनस।
क्या करते हैं?
मैं स्टडी कर रहा हूँ।
स्टडी कर रहे हैं, आप भी स्टडी कर रहे आज जिस टॉपिक पे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो टॉपिक ये है कि पाकिस्तान और इंडिया का अगर कंपैरिजन किया जाए, आपको लगता है कि इंडिया हमारे से आगे निकल चुका है डेवलपमेंट के लिहाज से?
जी, मैं इधर स्टडी।
जी, मैं समझता हूँ इंडिया में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुई है पाकिस्तान की निस्बत। पाकिस्तान के अंदर हम अपने ज़राए को अगर इस्तेमाल करें तो हम टूरिज़्म है, इसको अगर हम प्रमोट करें तो हम बहुत अपना रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं और हम डेवलपमेंट कर सकते हैं।
ये तो एक आपने वो टूरिज़्म की बात की, इसके अलावा ओवरऑल बात की जाए इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की, हेल्थ सेक्टर की, एजुकेशन की, इंफ्रास्ट्रक्चर की, इसके अलावा इकॉनमी की बात की जाए तो ओवरऑल आपको क्या लगता है क्या वजह है, उन्होंने ऐसा कौन सा फार्मूला अप्लाई किया जिसकी वजह से वो ग्रो कर गए?
वहाँ पे मेरा ख्याल ये है कि इन्वेंशंस बहुत ज़्यादा हुई हैं और वहाँ पे ज़्यादा थ्योरीज़ हैं, लेकिन पाकिस्तान की निस्बत पाकिस्तान के अंदर एक तो करप्शन है हर डिपार्टमेंट के अंदर और प्रॉपर सिस्टम नहीं है किसी भी चीज़ के लिए। लेकिन अगर हम इसे इम्प्रूव करें तो हम तकरीबन ग्रो कर सकते हैं।
कर सकते हैं। आप कुछ कहना चाहेंगे, आखिर क्या वजह समझते हैं कि हम लोग ग्रो क्यों नहीं कर पा रहे? क्या हमें उनसे, अच्छा ये बताएं, क्या हमें उनसे सीखना चाहिए?
जी बिल्कुल सीखना चाहिए और हमें अपने मुफादात को पीछे रख के पाकिस्तान के लिए सोचना चाहिए, पाकिस्तान के मुफादात को आगे रखना चाहिए।
और इसी वजह से हम तरक्की कर सकते हैं। पाकिस्तान सोच हमारी ये होनी चाहिए कि हम सिर्फ़ और सिर्फ़ पाकिस्तान के मुफाद के लिए, पाकिस्तान की तरक्की और
हम वैसे तो बड़ा नारा लगाते हैं, हमें पाकिस्तान से बहुत प्यार है, लेकिन जब बात आती है प्रैक्टिकली कुछ करने की तब हम अपने आप को पहले रखते हैं और शायद अपने कंट्री को बाद में रखते हैं। क्या मैं ये ठीक कह रहा हूँ?
जी।
ओवरऑल बात कर रहा हूँ, ये नहीं कि हर कोई ऐसा।
जी बिल्कुल, ज़्यादातर रेशो और ज़्यादातर परसेंटेज हमारी यही है जो लोग सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने मफादात को आगे रखते हैं, बनिस्बत ये कि वो मुल्क के लिए सोचें और मुल्क की तरक्की के लिए काम करें।
क्या वजह है? पहले तो ये बताएं इंडिया क्यों ग्रो कर गया, क्या वजह समझ?
इंडिया के अंदर तकरीबन पाकिस्तान की इसमें मैं समझता हूँ कि कम जमातें हैं पॉलिटिकल, और दूसरी बात ये
ज़्यादा जमाते हैं मेरे ख्याल में, लेकिन चलें अच्छा आगे बात।
जो बड़ी जमातें हैं वो कम है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आ रही।
पाकिस्तान में भी तीन ही बड़ी जमातें हैं, पीटीआई और पीपल पार्टी और नून लीग, इसके अलावा बाकी तो इतनी बड़ी खास।
लेकिन जो बड़ी छोटी जमातें हैं वही फ़ैसला कुन साबित होती हैं, जैसे अभी पंजाब के अंदर, लेकिन पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आई, अपने मफाद को पहले रखते हैं। जिस भी वक्त कोई भी क्राइसिस आते हैं तो उस वक्त अपने मफाद को पहले देख के तो उस बिना पे फ़ैसला करते हैं। मैं
वैसे हम यानी नारा बड़ा लगाते हैं, बड़े हम कहते हैं कि मुहिब वतन है, लेकिन जिधर बात आती है रियल में फ़ायदा देने की, रियल में पाकिस्तान के लिए कुछ करने की है, अपने कंट्री के लिए कुछ करने की, उधर शायद हम अपना पहले सोच लेते हैं और कंट्री का बाद।
बिल्कुल ऐसे ही है मैं समझता हूँ। लेकिन अगर खेलों के मैदान में वहाँ पे देख लें, अभी अरशद नदीम ने पीछे बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल अपना पाकिस्तान का लोहा मनवाया है, लेकिन जो दूसरे मामलात में फाइनेंशियली पाकिस्तान अभी कर्ज़े की वजह से भी नीचे है, इस वजह से पाकिस्तान स्टेबल ही नहीं हो पा रहा।
कर्ज़े की वजह से फाइनेंशियली भी नीचे है, एजुकेशन वाइज भी नीचे है, हेल्थ वाइज भी नीचे है। ये अफसोस वाली बात है एज ए पाकिस्तानी मेरे लिए, लेकिन जो रियलिटी है उसे हम एक्सेप्ट करेंगे तो ही आगे बढ़े।
रियलिटी एक्सेप्ट नहीं करते, हम अपने आप को गलत करते, दूसरे को ब्लेम करते हैं।
जो रियलिटी हाँ, और जो रियलिटी के बारे में बात करता है उसे कह दिया जाता है ये देखो ये तो पाकिस्तान को डिग्रेड कर रहा है।
बिल्कुल ऐसे ही मैं यही समझता हूँ कि हम अपने आप के मफादात
उसे बागी का लक़ब दे दिया जाता है, बागी का लक़ब दे दिया
उसे बागी या फिर वो क्या उसे कहते हैं एजेंट टाइप कुछ कह दिया जाता है, तो आप क्या समझते हैं, यूथ हैं, मैं भी यूथ हूँ, मैंने और आपने पाकिस्तान को आगे लेकर जाना है, ऐसा ही है?
गद्दारी का टैग दे दिया जाता है। जी बिल्कुल, पाकिस्तान में तकरीबन सबसे ज़्यादा जो रेशो है वो यूथ की है इस वक्त।
कैसे कैसे आगे लेके जाएंगे आप मुझे बताएं, as a youth, as a student, as a Pakistani?
Student अगर हम रिसर्चेज़ वगैरह करें अपने तौर के ऊपर अपनी मनवाएं, लेकिन बाहर वाले मीडिया को हम बताएं या फिर अपनी रिसर्चेज़ करके दूसरों को हम आगाह करें तो फिर ही हम आगे जा सकते हैं। अदरवाइज़ अगर हम ऐसे ही रहेंगे तो रट्टा सिस्टम रहेगा, तो हम ना ही एक खुददार कौम बन सकते हैं और ना ही हम बावकार अपना वो डेवलप्ड कंट्री के तौर पर अपने आप को उभार सकते हैं।
Develop कौन? ठीक है, बहुत शुक्रिया, अच्छा लगा बात करके और इनसे मैं एग्री करता हूँ कि जब तक हम खुद पाकिस्तान के लिए कुछ नहीं करेंगे पाकिस्तान कैसे ग्रो करेगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम?
वालेकुम अस्सलाम। शहरियार अनवर।
आपका नाम?
तैयबा अमजद।
क्या करते हैं?
हम पढ़ते हैं, स्टूडेंट हैं।
स्टूडेंट हैं, ठीक है। अच्छा, मैं आज जिस टॉपिक पे वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो ये है कि मैं पाकिस्तान के स्टूडेंट से पूछ रहा हूँ कि उन्हें क्या लगता है कि इंडिया हमारे से ग्रो कर चुका है या नहीं?
जी हाँ।
हमारे से ज़्यादा कर चुका है।
हाँ जी, कर चुका है।
तो क्या वजह है, एक तो ये बताएं उन क्या वजह है कि वो हमारे से ज़्यादा ग्रो कर चुका है, और सेकेंडली हमने भी तो ग्रो करना है, आपने पाकिस्तान को आगे लेकर जाना है, तो कैसे हम पाकिस्तान की बेहतरी के लिए कुछ कर सकते हैं? कौन सी ऐसी चीज़ है जो हम उनसे सीख सकते हैं?
हमें ये करना चाहिए, सबसे पहले तो हमें अपनी पॉलिटिकल पार्टीज़ को स्टेबल करना चाहिए, क्योंकि हमारी जो भी गवर्नमेंट की पॉलिटिकल पार्टीज़ आती हैं वो कभी भी स्टेबल नहीं होती। कोई भी अपना जो होता है ना पूरा नहीं करती, चार साल, तीन साल, दो साल, और फिर कोई ना कोई इनके मसले बन के वो ख़त्म हो जाती है।
डेफिनेटली जब टाइम पूरा नहीं करेंगे तो जो प्रोजेक्ट होंगे वो बीच में ही रह जाएंगे, और जब प्रोजेक्ट नहीं पूरे होंगे तो फिर हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। इसके अलावा और एज ए यूथ
आ, हमें एजुकेशन पे अच्छे बजट देने चाहिए, जिससे हम अपना एजुकेशन सिस्टम अगर इम्प्रूव करेंगे तो जैसे कि वो एक फेमस कोटेशन भी है, education is a key to success, तो हम इंडिविजुअली और कलेक्टिवली हम अगर एजुकेशन पे सपोर्ट करें और उसका बजट अच्छा करवाएं तो हम काफ़ी तरक्की कर सकते हैं।
आप कुछ कहना चाहेंगे? क्वेश्चन यही है कि इंडिया आपको क्या लगता है हमारे से ज़्यादा ग्रो कर चुका है या नहीं? सबसे पहले तो ये बताएं।
कर चुका है काफ़ी ज़्यादा।
काफ़ी ज़्यादा कर चुका है। क्या वजह ऐसी कि वो ग्रो कर चुके हैं, हमारे साथ हैं, हमारे हमसाए हैं, हमारे साथ ही उन्होंने डेवलप 1947 में हमने भी आगाज़ किया, उन्होंने भी आगाज़ किया, फिर वो क्यों ग्रो कर गए और क्या वजह समझती हैं?
हमारी अपनी पॉलिटिक्स की ही वजह है कि जो हमारे हुक्मरान हैं वो नहीं हमारे साथ भी लॉयल नहीं है, पाकिस्तान के साथ वो खुद भी लॉयल नहीं है कि वो अपने बारे में सोचते हैं ज़्यादा, बल्कि क्या
पाकिस्तान की जो आम आवाम है वो पाकिस्तान के साथ लॉयल है, मैं पाकिस्तान के साथ लॉयल हूँ, आप लॉयल हैं, तो क्या वजह है, क्यों नहीं है लॉयल?
हर कोई नहीं है, नहीं है।
क्या हमारे में यूनिटी नहीं है?
यूनिटी नहीं है, यूनिटी की वजह से है सब।
ठीक है, तो कैसे ग्रो कर सकते हैं हम? आखिर ग्रो तो हमने करना है।
हाँ जी, तो अपना ये सब ठीक करके ना अपना यूनिटी लेकर आए हम अपने अंदर और ये सब कुछ करेंगे ताकि हम आगे बढ़ सकें।
बहुत शुक्रिया। जी तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, पाकिस्तान के स्टूडेंट्स की ओपिनियन आप तक पहुंचाई। और अगर मेरी पर्सनल ओपिनियन की बात की जाए तो मैं ये समझता हूँ कि इस बात में अब कोई शक नहीं रहा कि इंडिया बहुत सी फील्ड्स में, जब हमारे इमरान खान साहब हमारे जो एक्स प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, इसके अलावा जो हमारे मौजूदा प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब हैं, वो खुद इस चीज़ को एक्सेप्ट कर चुके हैं कि इंडिया हमारे से आगे निकल चुका है, तो फिर पाकिस्तान की अवाम को, पाकिस्तान की यूथ को भी ये एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है। और उसका फ़ायदा भी अगर हम पॉजिटिवली सोचें तो वो हमें ही होगा। फ़ायदा कैसे हमें होगा? जब हम इस चीज़ को एक्सेप्ट करेंगे कि वो हमारे से आगे निकल चुके हैं, तो फिर हम इस चीज़ पर गौर करने पर मजबूर होंगे कि ऐसी क्या पॉलिसी थी, ऐसे क्या फार्मूलाज थे जिनकी बिना पर वो हमारे से आगे निकले। हम उन चीज़ों को अडॉप्ट करेंगे, अच्छी और पॉजिटिव चीज़ों को अडॉप्ट करेंगे तो हम भी अपनी जो खामियां हैं उन पर कंट्रोल कर सकेंगे और पाकिस्तान को आगे बेहतरी की तरफ लेकर जा सकेंगे। और ये मेरी ओपिनियन थी, आप इसे एग्री भी कर सकते हैं और डिसएग्री भी कर सकते हैं। जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट, अल्लाह हाफिज़।
देखिए, ये बात सही है कि आपको अपनी गलतियों को स्वीकार करना पड़ेगा। अगर आपने अपनी गलतियां स्वीकार नहीं की हैं तो वो आपके रास्ते में बाधा बनेगी। लेकिन जो मुझे समझ में आता है, मैं पाकिस्तानी नहीं हूं, मैं इंडियन हूं, और अगर मैं न्यूट्रल होके, इंडियन होके भी बात नहीं करूं, एक न्यूट्रल आदमी होके बात करूं, तो पाकिस्तान के डेवलप नहीं करने के पीछे सबसे बड़ी वजह वहां की आवाम है। वहां की आवाम ने ऐसी सरकारें चुनी, ऐसे लोगों को राज करने दिया। मैं ये बात क्यों कह रहा हूं समझिए, राज करने दिया जिन्होंने आवाम का ब्रेन वॉश किया, जिन्होंने मजहब को हथियार बनाकर आवाम को भारत के खिलाफ और नॉन मुस्लिम्स के खिलाफ भड़काया, और जिन्होंने आवाम को ये भरोसा दिला दिया कि बॉस आपको ना रोटी की जरूरत है, ना एजुकेशन की जरूरत है, ना फैक्ट्री की जरूरत है, सबसे बड़ी जरूरत है कि भैया हम जो हैं वो सबसे बेहतर हैं और भारत हमारा दुश्मन है, यहूदी हमारा दुश्मन है। अभी भी जब आपके यहाँ चीजें हो रही हैं तो अमेरिका पर थोप दिया जाता है। हुक्मरान बड़े चालू किस्म के लोग होते हैं, वो आपको यूं घुमा देंगे, आपका माइंड बदल देंगे, आपका ब्रेन वॉश कर देंगे। तो ये ब्रेन वॉशिंग की शिकार हो गई पाकिस्तान की जनता पिछले पिचहत्तर सालों में। अगर नहीं हुई होती तो वो सवाल पूछती तभी जब ग्रोथ कम होने लगी, जब देश में गड़बड़ियां होने लगी। पिचहत्तर साल का कोई वक्त कम नहीं होता। आप बांग्लादेश को देखिए, पचास साल के भीतर उसने पाकिस्तान को पीछे छोड़ दिया, इकोनॉमी में पीछे छोड़ दिया, इंफ्रा में पीछे छोड़ दिया, आपका पर कैपिटा इनकम में पीछे छोड़ दिया, आपका इंडस्ट्रीज में पीछे छोड़ दिया, एजुकेशन में पीछे छोड़ दिया। तो इस चीज के लिए तो बांग्लादेश की तारीफ बनती है। हाँ, लेकिन बांग्लादेश में भी अब कुछ पिछले कुछ सालों में देखने को मिल रहा है, मैं भी देख रहा हूं कि लगातार वहां पे आ, क्या कहते हैं, कट्टरवाद बढ़ रहा है। और कट्टरवाद जैसे जैसे बढ़ेगा तो बांग्लादेश भी उसी राह पे चलने लगेगा जहां पे पाकिस्तान चल रहा है और जिस मुकाम पर पाकिस्तान पहुंच चुका है। तो देखिए, बांग्लादेश को यह तय करना है कि उसे कट्टरवाद का रास्ता लेके उस अंजाम तक पहुंचना है जहां पाकिस्तान पहुंच चुका है, या जो वो रास्ता अपना रहा था, पढ़ाई पे ध्यान, अपने पड़ोसियों से अच्छे बेहतर ध्यान, दूसरे मजहब के लोगों से अच्छे संबंध, तब जाकर वो ग्रो कर रहा था। अगर नहीं चाहिए, अपने देश को बर्बाद करना है तो भाई ठीक है, कर लीजिए। रही बात इंडिया की, तो इंडिया के डेवलप होने की कोई एकाध वजह नहीं है। पहली वजह है जो मैंने आपको बताया, हमारे यहां कट्टरवाद नहीं है। कट्टरवाद हमें दूसरे मजहब के लोगों को नीचा दिखाना नहीं सिखाता। हमें हम, हम हमारे यहाँ जो माहौल है, हमारे यहाँ जो समाज, वो मैं सिर्फ उसके लिए बात नहीं कर रहा हूँ कि मैं हिंदू इसलिए बात कर रहा हूँ, वो सबके लिए। हाँ, कुछ चीजें हैं जो हो रही हैं और वो असर डाल रही है, क्योंकि उस पर आपका असर है, अलग अलग जमातों का असर है, लेकिन ऐसे लोगों की संख्या कम है। बढ़ेगी भी तो उनको कंट्रोल कर लिया जाएगा। अभी मैं आपको दिखा रहा हूं कि पीएफआई के सौ से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया गया है। एनआईए ने बहुत बड़ी रेड की है पूरे देश भर में। अब पाकिस्तान, मुझे पता है पाकिस्तान का जी देखिए मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, मुसलमानों को पकड़ा जा रहा है। अरे भाई, जब आपका संगठन, आपके लोग अगर देश के खिलाफ काम करते हुए पाए जाएंगे, अब आप कहेंगे झूठे मुकदमे, अरे भाई तो कोर्ट है, सिस्टम है उसके लिए।
या आप विक्टिम कार्ड प्ले करके हम छोड़ दें आपको जो मन करे। भाई सबूत मिले हैं तब तो किया गया है, और कोर्ट है, सिस्टम है, वहां पर जाइए, वहां पर लड़ेंगे। अगर गलत साबित होते हैं तो रिहा हो जाएंगे। उसके बाद केस करिए उल्टा जिन्होंने पकड़ा है उनको कि आपने कैसे हमें पकड़ा और ये किया। लेकिन देखिए ये सारी चीजें ऐसे नहीं होती हैं, महीनों सालों तक चीजें इकट्ठा की जाती हैं, जमा की जाते हैं, लिंक्स पता किए जाते हैं, और ऐसा हुआ है। तो खैर आपको तो प्रोपेगेंडा करना होगा पाकिस्तान की तरफ से, तो होगा ही, जरूर होगा। इनफैक्ट मुझे लग रहा है कि शुरू भी हो गया होगा। देखिए भारत के ग्रो करने के सबसे बड़ी वजह है विजन। यहाँ के जो लोग हैं ना, अब जैसे एक भाई साहब कह रहे थे ना कि हमें पता ही नहीं है कि हमें प्रॉब्लम क्या है, हमें आगे क्या करना है, ये सब कुछ आता है विजन से। तो हमारे देश के नेताओं में विजन रहा है उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर और 2022 तक विजन रहा है, या उसके पहले के अगर राजा हुए हैं तो उनमें भी विजन रहा है, तभी देश जो है वो सोने की चिड़िया कहलाता था। तो बिना विजन के कुछ चलेगा नहीं। विजन कहां से आता है? जो विजन कहां से आता है? वहां से आता है जब आप ओपन माइंड होंगे, जब आपका दिमाग संकुचित नहीं होगा, बेड़ियों में जकड़ा नहीं होगा, ओपन माइंड होंगे, आप सब हर एक पहलू को एक बराबर नजरिए से देखेंगे, एक बराबर नजरिए से सोचेंगे, उसमें सिर्फ अपना फायदा या अपने मजहब का फायदा नहीं सोचेंगे। इंडिया में यह काम हुआ है और तभी इंडिया ग्रो कर रहा है। आप लोग हमेशा कहते हो कि जी इंडिया आईटी में आगे बढ़ गया, आईटी में आगे बढ़, सिर्फ आईटी में आगे नहीं बढ़ा है, आईटी में भी आगे बढ़ा है। आप हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर देखिए, आप हमारा रेलवे देखिए, आप हमारा एविएशन सेक्टर देखिए। अगर आप पिछले 75 साल में देखेंगे तो इसमें बड़े बड़े बदलाव हुए हैं, बहुत बड़ी बड़ी चीजें हुई हैं। आप हमारी इंडस्ट्रीज देखिए, ऑटोमोबाइल की बहुत बड़ी इंडस्ट्रीज है हमारे यहाँ, दुनिया भर में हमारे यहाँ से और कारें और बाकी चीजें एक्सपोर्ट हो रही हैं। हमारे यहाँ की जो बाइक की कंपनियां हैं वो दूसरे देशों में जाकर बाइक बनाकर चीनी कंपनियों को भगा रही हैं। हमारे यहाँ की कंपनी अमेरिका में जाकर अपना प्लांट खोलती है और वहां पर वहां के लोगों के लिए गाड़ी बना रही है। हमारे यहाँ के ट्रैक्टर्स दुनिया भर में सबसे ज्यादा बिक रहे हैं, हमारे यहाँ के ट्रक्स दुनिया भर में फेमस हैं। तो ये सब एक दिन में आप 5 साल 10 साल में नहीं हुआ है, ये 75 साल की मेहनत है। और ये मेहनत तब हुई है जब एक रास्ता दिखाया गया है, एक विजन दिखाया गया है कि बॉस अगले 50 साल में हमारा ये विजन है। जैसे अभी अगर पीएम मोदी ने कहा कि अगले 25 साल का विजन यह है कि हमें डेवलपिंग से डेवलप्ड नेशन बनना है, यह होता है विजन। तो उस 25 साल में अब पूरे देश की जनता, सरकारें एक साथ मिलकर यह काम करना शुरू करेंगी कि हमारा टारगेट है, हमारा विजन मिल गया है कि 25 साल में हमें इस रास्ते पर चलना है और डेवलप कंट्री बननी है। तो पिछले 75 साल में अफसोस के साथ, माफी के साथ कह रहा हूं कि पाकिस्तान में एक भी ऐसा लीडर नहीं आया जिसके पास विजन हो। सबने मजहब को हथियार बनाया, सबने मजहब के नाम पर वोट बैंक की सियासत की।
सबने अपनी संपत्ति बनाई, अपना एसेट्स बनाया, विदेशों में अपने पैसे रखे, अपनी अपनी जेब भरी है बस। और इसके लिए और कोई जिम्मेदार नहीं है, कोई सियासतदान, कोई नेता, कोई पार्टी नहीं, पाकिस्तान की जनता जो उसकी आंखों के सामने होता रहा वो उसको देखती रही। तो इसके लिए मैं कहूंगा कि सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की जनता ही इसके लिए जिम्मेदार है। तो दोस्तों वीडियो खत्म करने का वक्त आ गया है, लेकिन मैं आपसे एक बार फिर कहूंगा कि KUKU FM पर जाएं और book summary the theft of India को जरूर सुनिए। KUKU FM ऑडियो लर्निंग का एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको हिंदी, अंग्रेजी और कई दूसरी रीजनल लैंग्वेजेस में दस हजार से भी ज्यादा ऑडियो शोज की लाइब्रेरी मिलेगी। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि DD React के दर्शकों के लिए एक स्पेशल ऑफर चल रहा है KUKU FM पर। अगर आप Coupon code DDR50 का इस्तेमाल करेंगे तो आपको 50% का स्पेशल डिस्काउंट मिलेगा। और यानी 399 रुपीस की जो मेंबरशिप है जो मैंने आपको बताया था वो सिर्फ आपको 199 रुपीस में मिल जाएगी। और यकीन मानिए कि साल के लिए एक सौ निन्यानवे रुपए देकर ज्ञान का इतना बड़ा खजाना आपको और कहीं नहीं मिलेगा। और इसलिए मैं कहता हूं कि नई पीढ़ी को अपडेटेड रहना बहुत जरूरी है, हिस्ट्री से भी और प्रेजेंट से भी, क्योंकि इसका असर पड़ता है फ्यूचर पर। और आपको याद दिला दूं कि ये जो ऑफर है ये सिर्फ पहले 250 यूजर्स के लिए है। तो भाई इसका लिंक जो है मैंने नीचे comment बॉक्स में भी दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है, तो जाइए और इस ऑफर का फायदा लीजिए। तो जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।